नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल द क्रिप्टो बीच पर। उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे, मार्केट में जो है कंटिन्यूअस ग्रोथ जारी है और उसके साथ साथ ही जो कॉइन मार्केट कैप के जो टॉप टेन टॉप फिफ्टीन टोकन्स है उन सब के प्राइस ऑलमोस्ट ग्रोथ है पिछले तीन से चार दिनों से। और बिटकॉइन ने वापस से सेवेंटी थाउजेंड को ब्रेक किया, ब्रेक करके फिर से वो सेवेंटी थाउजेंड के बिलो, लेकिन सिक्सटी नाइन सेवेंटी के बीच में करंटली स्टेबिलिटी के साथ में ट्रेड कर रहा है। ethereum ने भी अपना अच्छा खासा रंग दिखाया। ethereum three thousand seven hundred eight hundred के अराउंड करंटली ट्रेड हो रहा है और पिछले अगर सात दिनों में देखा जाए तो ऑलमोस्ट 25% का ग्रोथ है ethereum के प्राइस में। ऑलमोस्ट 800 डॉलर, 800 से साढ़े आठ सौ डॉलर का ग्रोथ है ethereum के प्राइस में सिर्फ सेवन डेज में। उसके अलावा नंबर थ्री पे जो बीएनबी है, नंबर फोर पे है, बीएनबी ने 600 को फाइनली ब्रेक कर दिया है, जो कि पिछले 10 से 15 दिनों से 20 दिनों से जहूदियत जारी थी कि बीएनबी कब 600 को वापस ब्रेक कर पाएगा, क्योंकि एक महीने डेढ़ महीने पहले बीएनबी जो है 600 को ब्रेक करके ऊपर गया था, लेकिन मार्केट क्रैश में फिर से वह बुरी तरह नीचे आया और वहां पे फिर स्ट्रगल कर रहा था 550 से 600 के बीच में, लेकिन फाइनली उसने 600 को ब्रेक कर दिया है। उसके अलावा सोलाना जो है 179 180 करंटली ट्रेड कर रहा है। सोलाना की अगली न, जो नज़र है वो टू टू हंड्रेड डॉलर को ब्रेक करने की है, क्योंकि सोलाना जो है कंटिन्यूअसली ग्रोथ देता चला जा रहा है। एक्सआरपी ऑलमोस्ट सेम प्राइस पे, डॉग कॉइन में ग्रोथ है। प्रीवियस सेवन डेज में अगर देखा जाए तो डॉग कॉइन ने सेवन टू एट परसेंट का ग्रोथ दिया है। टन कॉइन में अच्छा खासा ग्रोथ है, ट्वेंटी फोर आवर्स में ऑलमोस्ट फाइव पॉइंट थ्री परसेंट का ग्रोथ टन कॉइन का है और ये करंटली सिक्स पॉइंट सिक्स जीरो डॉलर पे ट्रेड हो रहा है। और टन ब्लॉकचेन के ऊपर इतने सारे प्रोजेक्ट जो डेवलप हो रहे हैं, वो सारे प्रोजेक्ट जो हैं टन ब्लॉकचेन को बूस्ट करते चले जा रहे हैं कंटिन्यूअसली उसके प्राइस में, क्योंकि आपसे तीन महीने के प्राइस में और अभी करंट प्राइस में चेक कर देखा जाए तो 300 से 400 परसेंट का डिफरेंस आता है। उसके अलावा शिबा इनु भी ग्रोथ पे है almost, Polkadot, Tron, Bitcoin Cash, Chainlink, Near Protocol, ये सारे टोकन जो है टॉप ट्वेंटी के ऑलमोस्ट ग्रोथ पे ही चल रहे हैं, किसी में बहुत ज़्यादा कोई डिफरेंस देखने के लिए नहीं मिला है। उसके अलावा कुछ रिसेंटली जो एडेड टोकन्स हैं, प्लस उसके अलावा बात कर लेते हैं हम लोग मार्केट के टॉप ट्रेंड्स की। प्रीवियस 24 आवर्स में टॉप गेनर्स और लूजर्स को देख लेते हैं, कौन कौन से टोकन जो हैं अपने आप को लिस्ट में पा रहे हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो बिटेंसर टाओ टेन परसेंट की ग्रोथ के साथ में नंबर वन पे है बिगेस्ट गेनर्स में प्रीवियस 24 आवर्स में। नंबर टू पे जैस्मी कॉइन सेवन परसेंट की ग्रोथ है। नंबर थ्री पे book of meme seven percent, dog Y fat six point eight, ton coin five point three three, उसके अलावा ए आई ओ जेड नेटवर्क है 4.32% का है, गाला, नियर प्रोटोकॉल, दी ग्राफ और कस्बा, ये जो है टॉप 10 टोकन है जो मार्केट में कंटिन्यूअसली ग्रोथ कर रहे हैं, जिनका प्राइस जो है ऊपर की तरफ है पिछले 24 आवर्स में। उसके अलावा बिगेस्ट लूजर्स में कोर डाओ नंबर 1 पे है, Floki, Lido DAO, Pendle, DYDX, Pepe, Optimism, Tron, Arbitrum और ऑडी। दोस्तों इसमें पेपे का अगर आप देखने जाएंगे तो पेपे ऑलमोस्ट 200% अप है प्रीवियस 3 टू 4 डेज में। उतना अप होने के बाद पेपे का प्राइस जो है 4.78% डाउन है। तो ये ऑटोमेटिकली ये होता ही है, मार्केट में कोई भी टोकन का प्राइस जब ऊपर की तरफ जाता है तो उसमें थोड़ा सा करेक्शन बाय डिफॉल्ट होता ही है, तो वही पेपे के साथ में हुआ है। उसके अलावा जो टॉप ट्रेंडिंग में है Ethena, meme E I, Pepe, Retik finance, Notcoin, Ethereum, Nyan heroes, bitcoin, Solana और बोंक, ये जो है टॉप 10 ट्रेंडिंग टोकन है पिछले 24 आवर्स के। उसके अलावा कुछ नए जो टोकन ऐड हुए हैं उसमें ट्यूब्स ऐड हुआ है, Pico metaverse, monks, Jack Morris, PI Inu hundred X, BNB Olympic, GameStop, mega, baked beans token और डोंकी। ये जो टॉप 10 टोकन है जो अलग अलग सेंट्रलाइज और डिसेंट्रलाइज प्लेटफॉर्म पर लिस्ट हुए हैं और वहाँ पे ट्रेड हो रहे हैं करेंटली। ये तो रहे दोस्तों मार्केट की इंफॉर्मेशन। थोड़ी सी बात कर लेते हैं न्यूज के ऊपर। क्रिप्टो मार्केट से जो न्यूज है अलग अलग क्रिप्टो को लेकर अलग अलग कंट्रीज से, तो उसमें सबसे पहले जो न्यूज है वर्ल्ड कॉइन को लेकर है। मैंने आपको पहले भी कई बार बताया था कि डब्ल्यू एल डी यानी कि वर्ल्ड कॉइन एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो प्राइवेसी को लेकर बहुत ज़्यादा इशू क्रिएट करता है, क्योंकि जब वर्ल्ड कॉइन की माइनिंग चल रही थी प्री लिस्टिंग फेज में, इसने लोगों के फिंगरप्रिंट्स, आईज, रेटिना, सारी सारे डेटास को कलेक्ट किया था इसने, और अलग अलग कंट्रीज में, अर्जेंटीना में, उसके अलावा कई कंट्रीज में इसको बैन भी किया गया अमेरिकन में कि ये कंट्री की प्राइवेसी के लिए या पर्सन की प्राइवेसी के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक हो सकता है। और उसी में हांगकांग ने भी अभी ऑर्डर दिया है कि वर्ल्ड कॉइन प्रोजेक्ट जो है अपने सारे ऑपरेशन को बंद कर दे, क्योंकि हांगकांग ने भी, हांगकांग के प्राइवेसी कमीशन ने ऑर्डर दिया है। ये देखिए, At the beginning of the year, Hong Kong से PCPD announced it would investigate WorldCoin's activities as they could pose a risk to personal data privacy. Hong Kong ने स्टार्टिंग में कहा था उनके डिपार्टमेंट ने कि वो इन्वेस्टिगेट करेंगे वर्ल्ड कॉइन की एक्टिविटीज को, कि ये, क्योंकि ये जो है पर risk to personal data privacy के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक है। और फाइनली इन्होंने अभी डिसीजन दिया कि वर्ल्ड कॉइन जो है ये लोगों के, ये देखिए आप, in particular the relevant privacy notice and biometric data consent form we were not available in Chinese. The iris scanning device operators at the operating operating locations also did not offer any explanation or confirm the participants understanding of the aforesaid documents. इनका क्लियरली कहना है कि ये जो है लोगों के सिक्योरिटी के लिए जो लोग बायोमेट्रिक ले रहे हैं ये उनकी प्राइवेसी के लिए बहुत नुकसानदायक है और ये आगे जाके इसके इफेक्ट निगेटिव हो सकते हैं। इसके लिए इन्होंने क्लियरली ऑर्डर दे दिया कि वर्ल्ड कॉइन जो है हांगकांग से अपने ऑपरेशंस को सीज कर दे फाइनली। उसके अलावा यूएस में इलेक्शन आने वाले हैं, वहां पे बहुत डिबेट चल रही थी ट्रंप और बिडेन की वहां पे क्रिप्टो के ऊपर। तो फाइनली बिडेन ने भी अपना ओपिनियन दे दिया है कि Biden Supports Crypto Law. जो बिडेन की टीम की तरफ से भी ऑफिशियल स्टेटमेंट आ गई है कि वो लोग भी Crypto Law को सपोर्ट कर रहे हैं। जैसे कि आप लोगों को मैंने बताया था कि ट्रंप ने मास्टर कार्ड खेल दिया था ये कह के कि हम लोग क्रिप्टो को मार्केट में बहुत बेहतर तरीके से रेगुलेट करेंगे और हम उसके हर एक लॉ को सपोर्ट करेंगे। तो उसको काट करने के लिए बिडेन ने भी ये अनाउंसमेंट कर दिया कि हम भी Crypto Law को सपोर्ट करते हैं। उसके अलावा Floki DAO burns 15 million billion in tokens after community vote. Floki DAO ने वोटिंग कराया था कम्युनिटी के द्वारा कि फ्लोकी को बर्न किया जाए, तो कम्युनिटी वोट में डिसाइड हुआ लगभग 15 बिलियन टोकन्स बर्न हो गया कम्युनिटी बर्न के द्वारा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं 15.246 billion token burn successfully executed following the decisive vote by the Floki DAO. Floki tokens has been successfully burned today. The action reflects the community's overwhelming support with 99.84% voter in favor of the burn. इसमें जब वोटर हुई वोटिंग हुई थी तो 99.84 जो यूजर्स थे उन्होंने कहा था कि इसको बर्न कर दिया जाए, और फाइनली इन्होंने 15 बिलियन फ्लोकी टोकन्स को जो है बर्न कर दिया है और आने वाले टाइम में इसका इंपैक्ट भी आपको मार्केट में देखने के लिए मिल सकता है। और दोस्तों चलते चलते वीडियो के अंत में MMIT यानी कि मैंगो मैन इंटेलिजेंट टोकन आप लोग देख सकते हैं, टोकन जो है ऑलमोस्ट ना तो वॉल्यूम जनरेट कर पा रहा है, ना तो मार्केट कैप में कोई ग्रोथ है। 54% का लॉस है प्रीवियस 24 आवर्स में वॉल्यूम में, और प्राइस अब तो ऑलमोस्ट स्टेबल ही है, प्राइस में बहुत बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। जो प्राइस 70 से डाउन होके 40 तक आया था वो बिलो 40 39 पे ही रुका हुआ है, ना तो ऊपर की तरफ जा रहा है ना तो नीचे की तरफ जा रहा है। इसका सबसे बड़ा रीजन शायद ये भी है कि ट्रेडिंग वॉल्यूम नहीं जनरेट हो रहा है, क्योंकि पिछले पिछले 24 आवर्स में अगर देखेंगे तो सिर्फ 5 लाख यानी कि 1 मिलियन डॉलर भी टच नहीं किया इसने ट्रेडिंग वॉल्यूम में। यहाँ पे आप लोगों को दिखा रहा हूं मैं, ये देखिए सेंट्रलाइज एक्सचेंज वॉल्यूम जो है 5 लाख डॉलर है ओनली, और डिसेंट्रलाइज वॉल्यूम जो है 47,000, यानी ये मिला कि 1 मिलियन डॉलर भी नहीं हो पा रहा प्रीवियस 24 आवर्स में। तो ये बहुत कम ट्रेड हो ट्रेड में वॉल्यूम जो है ट्रेडिंग वॉल्यूम बहुत कम जनरेट होने की वजह से इसके प्राइस में भी बहुत ज़्यादा इंपैक्ट देखने के लिए नहीं मिल पा रहा है। और उम्मीद करते हैं जल्दी कुछ ना कुछ इसके ऊपर भी अपडेट आएगी, कुछ इंपैक्ट दिखेगा मार्केट के साथ में, क्योंकि इकलौता ऐसा मीम कॉइन है जिसने मार्केट के ट्रेंड को फॉलो नहीं किया है। ऑलमोस्ट सारे मीम कॉइन अगर आप देखने जाएंगे तो पिछले 1 से 2 महीने के अंदर में जो उन्होंने ऑलमोस्ट 100, 200, 300% का ग्रोथ दिया है, लेकिन mmit इकलौता ऐसा कॉइन है जो पिछले 1.5 से 2 महीने में सिर्फ नीचे की तरफ ही गया है, इसने मार्केट ट्रेंड को फॉलो नहीं किया है। तो उम्मीद करते हैं आने वाले टाइम में इसमें भी बदलाव हो सकता है, हो, सक, हो सकता है कि इसमें भी कुछ ग्रोथ देखने के लिए मिले। तो तब तक के लिए दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में कुछ और इन्फॉर्मेशन के साथ में। धन्यवाद।